अब खबरे विस्तार से एनच 53 में बन रहे कुमारी ओवर बिज की घटना कंस्ट्रक्शन कम्पनी की बड़ी लापरवाही उजागर करती है इस हाथ से में एक हस्ता खेलता परिवार उजड़ गया है अधूरे फ्लाइ ओवर से गिरी बाइच चलक पती पतनी की मौके पर ही म हाला कि इस मामले में दुर्व पुलिस ने सेक्शन 304 के तहट निर्मार एजनसी के खिलाप मामला दर्ज कर लिया है लेकिन कुमारी शेत्र के लोग इस घटना की वज़े से काफी आकरोशित नजरा रहे हैं लोगों ने थाने का घिराव कर F.I.R. की मांग करते हुए कुमा अधिकारियों के खिलाप मामला दर्ज होना है जिसमें एन एच एवन निर्मार एजनसी और वे इंजिनियर शामिल है जिन्ने देखरेक का जिम्मा सौपा गया था देखे सबसे बड़ी बात यह है कि यह जो ब्रिज बन रहा है यहां पर यह चार साल से अधिक समय हो गया है और इसमें जो यहां की जो लोकल एजनसियां हैं क्योंकि कोई भी काम चुकि माननी मुख्यमंत्री जी का अक्षेतर है उनका सीधा प्रभाव भी है और इस तरीके से जो खटनाय हो रही है इसका संग्यान नहीं ली जाए यह बहुत दुखाद है जो यहां के अधिकारी है वो लोकल पीड़ी के ही अधिकारी यहां एनेच में काम करते हैं हम लोगोंने कई बार उनसे मुलाकात की उनका कहना था कि हम इसको तीन मेने में पूरा कर लेंगे मगर चार वर्ष हो गया अभी तक उन्होंने पूरा नहीं किया इससे ज्यादा बड़ी बात यह है कि अगर निर्माना धीन है कोई पुल आपका अधूरा बना हुआ है उसमें गाड़ी जाकर के गिर जाए नीचे ऐसी लापरवाही तो यह गोर लापरवाही है कहीं देखन है आप इसके लिए क्या करेंगे हम लोग तो यह मांग कर रहे हैं कि इसमें तत्काल प्रवाव से सुरक्षा की पूरी व्यवस्ता चाख चौबंद की जाए तत्काल प्रवाव से जितना सीग्र से सीग्र हो सकता है पुलिया का निर्मान पूर्ण हो और जो इस लापरवाह वापस से ना हो कि मुख्यमंत्री जी ने खेद किया है। मुख्यमंती जी का क्षेत्र है केर रहे हैं वह थो कि ठीक है değil उनका चीश Hetये है चार साल से पूलिया बन रही वह रोज आते-जाते हैं इस से ज़्याइद शर्म ना कोई बात नहीं हो सकती है कि आपके विधान सब्स पूर्ण नहीं कर पा रहे हैं बंद करा दीजिए अगर नहीं करा सकते तो बंद करा दीजिये लोगों की जान तो बचाई है और उसके जो दोनों साइड में सडके सटूल से अटी पड़ी है वो भी तो नेशनल हाईवे है आज पुलिवा के ऊपर से जो ट्रैफिक नी जा पाता हो नीचे से जाता है हमारे व्यापारी भाईयों का पूरा व्यापार पिछले चार साल से वहां इतना घोर तरीके से प्रभावित है किसी का व्यापार नहीं हो पा रहा है उन सडकों को काम तो कुछ नहीं कर रहे है किसको पैसा जा रहा है पता नहीं है कौन ठेकड़ारी कर रहा पता नहीं है लेकिन वह जो जो just the दो बननी चाहिए वह सँझे में दूल है घड़े हैं व्यापारी और जंता परेशान हैं और पुलिया से लोग गिरके मर रहे हैं किया कुछ मामला था और किस प्रकार गहतला कि रात दो दरदनां घटना हुई है कुमहरी फ्लाइवर के पास तो पहले घटना हुई है वो इक भाइक के हुई है दो इंसान जिनका नाम है आजुराम देवांगन और निर्मला देवांगन ये रायपुर के रहने वाले चंगोर भाटा के पास ये भिलाई अपने परिजन के यहां कोई शाधिया टेंट करने आये ते हैं और शाधिया टेंट करके वापस जा रहे थे पत्ति पत्नी थे पुलिस वाले स्टॉपर्स लगे हुए थे और किनारे से थोड़ी से जगह थी संभावता वहां से बाइक अंदर गई अंदर की रोड पिछले एक हफ्ते दस दिन में बनाई गई है बहुत अच्छी पीछ रोड है तो एक चला के अंदर जो लालसा होती है कि हां इदर से खाल पुड़ी जगी थी अगर वहां से बाइक गुषा है तो वहां से गुषने के बाद लगबख 300 मिटर का डिस्टेंस था जहां पर बहुत अच्छी सड़क बनी हुए यह खाली सड़क है तो बाइक ने बहुत तेजी पकड़ी अच्छी स्पीड पकड़ी थी और रात का अं इसी ब्रहम में वह इंसान था दिवांगे जी इसी ब्रहम में थे कि ब्रिज कंप्लीट है जब वह 20-30 मीटर के करीब हाए तब उन्हें अन्दाजा होना शुरूआ कि ब्रिज कंपीटर नहीं और सामने गड़्डा उन्हें ब्रेक भी लगाया और ब्रेक लागाने के बाद बात की थी ठीक ठाक लगड़ी थी वो उन्हें एमस भेजा गया है और वहां को उनका इलाज चल रहा है यह पहली घटना थी पहली घटना हुई थी दस ग्यारा बजे के आसपास ग्यारा बजे पांस-दस मिनट आगे पिछे पहली घटना इस दर्दना घटना से शेत्रवा पासियों में काफी आकरोश दिखा जा रहा है देखना है इनका आकरोश का सर किस तरह पड़ता है ग्रेंड इसी न्यूस के लिए शैलन खरेक रिपोर्ट